रानी गंच के सियार सोल राजबाडी इलाके के बास्केट पाड़ा निवासी सोमा दास का शव उनके ससुराल में फंदे से लटकता हुआ पाये जाने की घटना से पूरे इलाके में संसनी थैल गई घटना के बारे में जानकारी देते हुए। सोमा दास की माः पद्मा दास ने बताया कि बेटी की शादी काशी रुईदास के साथ तीन महीने पहले ही हुई थी, लेकिन शादी के बाद से ही ससुराल वाले उनकी बेटी पर अत्याचार किया करते थे. उन्होंने बताया कि कल सुभा उनकी बेटी के साथ फोन पर उनकी बात हुई तब उनकी बेटी ने कहा कि उनकी तबियत ठीक नहीं है और वह गुरुवार को अपने माय के आएंगी उन्होंने कहा कि उसके बाद उन्होंने फोन काट दिया शाम को 6 बजे के आसपास जब उन्होंने सोमा के पती के नंबर पर फोन किया तो उनके पती ने बताया कि सोमा कहीं बाहर गई है थोड़ी देर बाद वह फोन करेंगे, लेकिन थोड़ी देर बाद उनके पती ने फोन पर बताया कि सोमा ने आत्म हत्या कर ली है, सोमा की मा का कहना है कि शादी के बाद से ही ससुराल में उनकी बेटी पर अत्याचार हुआ करता था, उनको पूरा शक है कि उनकी बेटी की हत् उन्होंने कहा कि उनको अपनी बेटी को देखने का भी नसीब नहीं हुआ सोमा की मा ने बताया कि उनके ससुराल वालों ने बताया कि धर में ताला बंद था पुलिस ने मौके पर पहुँच कर ताला तोड़ कर शव को बरामत किया हालां की सोमा की मा को पूरा संदे है कि उनके ससुराल वालों ने ही उनकी बेटी की हत्या की है उन्होंने प्रशासन से मांग की कि उनकी बेटी के हत्यारे को कड़ी से कड़ी सजा दी जाए घटना की जानकारी पाकर रानी गंज के नए विडियो सुभाजत गोस्वामी भी थाने पहुंचे, एल उन्होंने पूरे घटना की जानकारी लिया वहीं पश्चन बंगाल बावरी समाज शिक्षा समिती के ब्लॉक अध्यक्ष निताई बावरी भी मौके पर पहुंचे उन्होंने भी इस घटना में दोशियों को कड़ी से कड़ी सजा देने की मांग किया, खबर पांडेश्वर की रिपोर्ट हमाते गाल फॉर कारी लिए वी वारी बावरी जाब्लॉक शरी सरा पांडेश्वर की मौके ए समी रावरी शरी बंगाल फारी अध्यक्षियों कि तारहिकर आंगातार फान खुड़े यूचि फान तुलचे ना सब्सक्राइब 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 काशी नात रूइडास काच गोट तो इन पिंगी की जाक दिन से इस पोंच कर जामुडियाते काच गोट तो अमने नम पद्दा दास मावाई है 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 ह कMore झाल झाल